Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं oats, वो भी डिफरेंट तरीके से। तो हमने लिया है एक कटोरी oats, ये करीब 100 ग्राम होगा। और इसी के साथ हम लेंगे घी, और घी यहाँ पर दो से तीन चम्मच के करीब है। इलायची लिया है और साथ में है काजू कटा हुआ, बादाम कटा हुआ और एक चम्मच के करीब यहाँ पर पिस्ता लिया हुआ है। और यहाँ पर यूज़ करेंगे एक सेब। oats 100 ग्राम हो तो एक सेब और 200 ग्राम यदि oats हो तो दो सेब का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर मुट्ठी से हमने दो मुट्ठी के करीब मखाना लिया हुआ है और एक मुट्ठी बादाम लिया हुआ है और इसका एक पाउडर तैयार कर लेंगे मिक्सर में पीस के। साथ में लिया है 300 ग्राम के करीब दूध और ये दूध फुल क्रीम दूध है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर ले लिया है एक पैन और अब डालेंगे इसमें एक चम्मच घी और साथ में डाल देंगे oats और एक से दो मिनट के लिए हम इसको भून लेंगे। और अब यहाँ पर भूनते हुए एक से दो मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं कि इसका हल्का हल्का सा कलर चेंज भी हो गया है। तो इसको अब हम निकाल लेंगे निकाल लेंगे एक प्लेट में और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब सेम पैन में ही डालेंगे हम एक चम्मच घी और जो सेब हमने लिया था ना उसे अच्छी तरह से छील करके मिक्सर में पीस लिया है और एक पेस्ट तैयार कर लिया है, एकदम फाइन पेस्ट तैयार करना है। और अब इसको हम डाल देते हैं पैन के अंदर और इसे एक से दो मिनट के लिए भुनेंगे। इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे ही भुनना है और आप देख सकते हैं कि ये कितना स्मूथ दिख रहा है। तो यहाँ पर भूनते हुए हमें एक से दो मिनट हो चुके हैं। तो जो हमने बादाम और मखाने का पाउडर बना के रखा है उसे हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे भी चलाते हुए भुनेंगे जब तक कि इसका एक डो के फॉर्म में टेक्सचर ना आ जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो गया है और धीरे-धीरे डो के फॉर्म में आना शुरू हो गया है। तो इसे हम निकाल लेंगे एक कटोरी में और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। सेम पैन में ही डाल देंगे हम दूध और इसे उबलने देंगे। और अब यहाँ पर दूध में अच्छी तरह से उबाल आ चुका है और इसे एक से दो मिनट इसी तरह से चलाते हुए उबाल लेंगे। एक से दो मिनट हो चुके हैं तो यहीं पर डाल देंगे oats जो हमने भून करके रखा हुआ था और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए चलाएंगे। और इसे हम चलाते हुए ही पकाएंगे, नहीं तो ये चिपकने लगता है। तो थोड़ा सा ध्यान रखें इस बात का और इस तरह से चलाते हुए ही पकाएं।
अब यहीं पर डाल देंगे सारे ड्राई फ्रूट्स को भी, ताकि oats के साथ सारे ड्राई फ्रूट्स भी अच्छी तरह से घुल मिल करके पक जाएँ और एक अच्छा फ्लेवर आ जाए। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम पकाएँगे। यहाँ पर चलाते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं और देखिए सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और इसमें एक अच्छा सा उबाल भी आ चुका है। तो यहीं पर हम डालेंगे सेब जो हमने भून करके रखा हुआ है और देखिए कितना गाढ़ा भी होना शुरू हो गया है। अब डाल देंगे यहाँ पर सेब के मिश्रण को और इसे अच्छी तरह से प्रेस करते हुए मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, ये बनने के बाद इतना tasty लगता है ना कि क्या बताएँ, सारे मिठाई फेल हो जाएँगे इसके आगे। बहुत ही tasty, बहुत ही यमी सा स्वीट डिश ये तैयार होगा। oats ka halwa कह लीजिए या oats का मिठाई कह लीजिए, बहुत ही tasty बन करके तैयार होता है। तो आप ज़रूर ट्राई करें इसे। और इसे हमने अच्छी तरह से इस तरह से प्रेस करते हुए मिला लिया है। और अब इसे हम तब तक पकाएँगे जब तक ये थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। और अब यहाँ पर ऐड करेंगे चीनी, और चीनी आप अपने मिठास के अनुसार ऐड कर सकते हैं। और हमने ऐड कर दिया है, अब इसे कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप जो शुगर के मरीज़ होते हैं ना, उनके लिए भी ये तैयार कर सकते हैं बिना चीनी के भी, और ये बिना चीनी के भी बहुत tasty लगता है। तो आप चाहें तो बिना चीनी के भी इसे बना सकते हैं। अब ये हमारा अच्छी तरह से मिश्रण मिक्स हो चुका है और अब इसे हम अच्छी तरह से थिक कर लेंगे। अब यहीं पर डाल दिया है हमने दो पिंच जितना फूड कलर और कर लेंगे इसे अच्छी तरह से मिक्स। और साथ ही डाल देंगे यहाँ पर इलायची पाउडर और एक बार फिर से कर लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स। और चलाते हुए देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है। तो इसे निकाल लेते हैं अब एक प्लेट में, ये पूरी तरह से रेडी है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने निकाल लिया है इसे एक प्लेट में और इसे गार्निश कर लिया है ऊपर से पिस्ता, बादाम, काजू से। और ये खाने में इतना tasty लगता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करें मेरे कहने से। और बहुत ही हेल्दी हलवा है। और यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you.